अमूल जो है गुजरात का तो उस गुजरात के अमूल में जो विलीनी करन करना चाहते है नंदीनी को ये सरासर गलत है जो सबसेड़ी हर एक लीटर पे मिलता है अपने किसानों को अगर ये कॉर्पोरेट कमपनी के हाथ में चला गया अमूल के हाथ में चला गया क्या ये गैर जाने नहीं दे सकते. जो आज नंदिनी जो नाम है, हमारे करनाटका में हर एक आवाम को नंदिनी का नाम पता है, अमूल बहुत कम लोगों को पता है, जितना नंदिनी हर सब को पता है, क्योंकि नंदिनी वो नाम है, जो हर किसान के घर से जो दूद आता है, उस हर किसान के लवस पे नंदिनी रहत तो जो आज ए सरकार जो करुजरात का है गुजरात के नाम से अमूल जो है उस गुजरात के अमूल में जो विलीनी करना चाहते हैं नंदिनी को यह सरासर गलत है यह हमारी जो करनटका की हर एक लेवर है हर एक कृशिक कूलिकार है जो हर एक इनसान अपने खेती बाड़ी करके जो अपने गाय बेशों से दूद आता है वो दूद दे के जो नंदिनी का नाम बनाया है आज उस नाम को हम इन गुजरात के अमूल में जाने नहीं दे सकते जो नंदिनी है वो हमारा गर्व है हमारा जो गर्व हम जो अपना यह बोलते है गर्व से बोलते हैं नंदिनी हमारे करनाटका की है हम वो अमूल में नहीं दाल सकते इस बात को हम सब लोग विरोध करते हैं अमूल में नंदिनी नहीं जा सकता है इस वज़ए से हमारे कूलिक देखेंगे जो सबसेड़ी हर एक लीटर पे मिलता है अपने किसानों को अगर ये corporate company के हाथ में चला गया, amul के हाथ में चला गया, क्या ये guarantee देंगे सरकार की वो subsidy उन्हें मिलेगा, नहीं, ये सीधा-सीधा corporate company के bank में जाएगे, सीधा उनके खाते में जाएगा, ये हमारे किस किसानों के हाथ कुछ नहीं लगने देंगे, ये सरासर खिसानों की कतल की जैसा है, जो हमारे अपना है, हम से छीन कर अगर किसी और को आप दे रहे हो, तो ये कुछ नहीं हमारे कतल जैसा होता है, तो हम नंदिनी को किसी और को बेचने नहीं देंगे, नंदिनी सिर्फ हमार कि राइत बंदों का है सिर्फ हमारे करनाटका के आवाम किये तो सिर्फ ये हम में ही रहना चाहिए